Hello everyone, welcome to our YouTube channel Audio Verse. Genius Doctor Black Belly Miss. Chapter 551 to 560. मुकियान फैन की टीम के एक व्यक्ति को उन दलदलों में से एक ने पूरी तरह से निगल लिया था और वे उसकी मृत्यु के बाद उसका शरीर भी नहीं निकाल सके। दलदली दलदल में बिखरे अदृश्य दलदल के अलावा भयानक जानवर धुंधले कोहरे के भीतर छिप गए। अनुभवी और साहसी लोगों से बनी टीम ने भयंकर कोहरे की आड़ में छिपे क्रूर स्पिरिट बीस्ट के हमलों में अपने आधे लोगों को खो दिया था। इन सभी खतरों से भी अधिक भयानक धुंध के भीतर का जहर था जो हर जगह लगातार उनके आसपास था। शुरुआत में उन्होंने इस पर ध्यान नहीं दिया था। ऐसा तब तक नहीं हुआ जब तक उनमें से कुछ लोग कोहरे के नीचे से बाहर नहीं निकले और उन्होंने देखा कि जहर उनके आंतरिक अंगों में फैलने के बाद उनके शरीर पर घाव लगातार सड़ रहे थे और सड़ रहे थे। तब उन्हें एहसास हुआ हेवंस एंड क्लिफ के नीचे की जगह कितनी डरावनी थी। इतने घने कोहरे में कि आप अपने चेहरे के सामने अपना हाथ भी नहीं देख सकते। जहर से भरी हवा, अथाह दलदल से भरी जमीन, क्रूर आत्मा जानवर, जहां कोई भी खतरा आसानी से आपकी जान ले सकता है। तभी मुकियान फैन को आखिरकार समझ में आया कि जिस ग्राहक को हेवेंस एंड क्लिफ का सटीक स्थान पता था, उसने उन्हें एक क्षेत्र का नक्शा संकलित करने के लिए इतनी बड़ी राशि का भुगतान करने की पेशकश क्यों की थी। वह हेवंस एंड क्लिफ के निचले भाग में मौजूद खतरनाक खतरों के बारे में जानता होगा और वे लोग इसकी कीमत अपनी जान देकर चुका रहे थे। लेकिन पछतावे के लिए पहले ही बहुत देर हो चुकी थी। मुकियान फैन को छोड़कर ग्यारह लोगों की उनकी टीम में दस लोग मारे गए थे। ब्लैक जेड रॉक के उस टुकड़े के अलावा जिसे वे काटने में असमर्थ थे, उन्हें कुछ भी नहीं मिला था। चूंकि वे नक्शा पूरा नहीं कर पाए, इसलिए वे ग्राहक से शेष भुगतान प्राप्त नहीं कर पाएंगे। जब म्यूकियान फैन लौटा तो वह ग्राहक की तलाश में गया था। लेकिन जब ग्राहक को पता चला कि म्यूकियान फैन और उनकी टीम अपने अभियान पर लगभग पूरी तरह से नष्ट हो गई थी, तो उन्होंने बातचीत जारी रखने की इच्छा खो दी थी और उन्होंने म्यूकियान फैन से केवल हेवंस एंड के निचले भाग में अपनी मुठभेड़ों के बारे में संक्षेप में पूछा था। क्लिफ और उसके बाद तेजी से उसका पीछा किया। अपने सभी भाइयों के मर जाने के बाद उसने एक टूटी हुई चट्टान के टुकड़े को मजबूती से पकड़कर डर में अपना जीवन बिताया। अपने मृत भाइयों के दुखी परिवारों को कुछ सांत्वना प्रदान करने के लिए मुकियान फैन के पास ब्लैक जेड स्टोन लेने और इसे हे चांगले को सौंपने और इसे नीलामी के लिए रखने के अलावा कोई विकल्प नहीं था। मुकियान फैन ने अपनी कहानी समाप्त करने के बाद अपना सिर पूरी तरह से नीचे कर लिया। उसकी कसकर भींची हुई मुट्ठियां पूरी तरह से उसके ही खून से लथपथ थी। हेवंस एंड क्लिफ के नीचे बिताए गए हर पल की याद उसके दिमाग में गहराई तक समा गई थी।
मरते समय उसके भाइयों की चीखें अथक राक्षसों की तरह उसे सपनों में भयानक रूप से परेशान करती थी। यह निश्चित रूप से एक अच्छी जगह नहीं है और आपको जो कुछ भी सुना है उसे भूल जाना चाहिए और इसे केवल एक कहानी के रूप में लेना चाहिए। म्यूकियान फैन अपना सिर उठाने से पहले काफी देर तक चुप रहा। उसकी आंखें निराशा और अवर्णनीय दोहक से भरी थी। यदि वे उस पुरस्कार राशि की पेशकश से प्रलोभित न हुए होते, यदि केवल वे अधिक जमीन से जुड़े होते और केवल सरल मिशनों को स्वीकार करते, तो उसके भाई आज भी जीवित होते और वह चलते फिरते एक मृत व्यक्ति की तरह नहीं बन गया होता। उनके शरीर पर लगी चोटें अब बेहद गंभीर हो गई थी। वह काफी समय से वापस आ गया था और उसके घाव लगातार सड़ते और सड़ते रहे थे। जो पट्टियां उसने खुद को ढंकी हुई थी वे उसके घावों की रक्षा के लिए नहीं थी, लेकिन उसे डर था कि अब उसका भयावह रूप उन लोगों को डरा देगा जिनके साथ वह संपर्क में आया था। उसका पूरा शरीर जहर से भर गया था जो उसे हेवेंस एंड क्लिफ से मिला था और वह जानता था कि उसके पास जीने के लिए अधिक समय नहीं है। वह केवल यही चाहता था कि मरने से पहले वह अपने मृत भाइयों के परिवारों की देखभाल में मदद कर सके। अदिति राजपूत ने म्यूकियान फैन को तब तक धैर्यपूर्वक सुना जब तक उसने बात पूरी नहीं कर ली। उसके चेहरे पर कोई भाव नहीं था, जबकि कियाओ चू और अन्य लोग बेहद गंभीर दिख रहे थे। क्या मैंने आप सभी को डरा दिया? हाँ हाँ, यह सब इतना बुरा नहीं है, बस उस जगह पर मत जाओ। मुकियान फैन ने सोचा कि उसके अनुभवों के विवरण से सभी युवा भयभीत हो गए हैं और उसने जल्दी से अपना लहजा बदल लिया और अपने शब्दों को हल्का करने की कोशिश की। क्या आप अभी भी कुछ समय के लिए चैन लिन टाउन में रहेंगे? अदिति राजपूत ने अचानक पूछा। मुकियान फैन ने आश्चर्य से देखा और एक पल की झिझक के बाद अपना सिर हिलाया। हम सभी चैन लिन टाउन के निवासी हैं और मैं स्वाभाविक रूप से अभी भी यहीं रहूंगा। यदि आपको निकट भविष्य में मुझे ढूंढने की आवश्यकता है तो आप साउथ स्ट्रीट में आखिरी घर पर जा सकते हैं, लेकिन मुकियान फैन ने अपने पूरे शरीर पर पट्टियों को देखा और कड़वी हंसी के साथ कहा, यदि तुम अब भी मुझसे कुछ और सुनना चाहते हो, तुम्हें जल्दी करनी होगी, मेरा शरीर अधिक समय तक नहीं टिक पाएगा। आपकी चोटें गंभीर हैं। म्यूकियान फैन के शब्दों के पीछे निहित अर्थ को सुनकर हुआयाओ ने पूछा। उसकी भौहें सिकुड़ गई। म्यूकियान फैन ने सिर हिलाया। यह पहले से ही एक चमत्कार है कि मैं अभी भी जीवित हूँ। उनके साथ गए भाइयों में से दो भाइयों ने जहर से पीड़ित होकर अंतिम सांसें ली। तथ्य यह है कि मुकियान फैन इस क्षण तक टिक सका, उसने खुद को बहुत आश्चर्यचकित किया। मुझे देखने दो, अदिति राजपूत अचानक बोली। म्यूकियान फैन झिझक गया। उन्होंने बहुत चिंतित होकर अदिति राजपूत की ओर देखा। यह बहुत रक्तरंजित है, क्या तुम सच में देखना चाहते हो? उसे डर था कि उसके घृणित घाव नवयुवकों को भयभीत कर देंगे। अदिति राजपूत ने सिर हिलाया। मुकियान फैन ने आह भरी और धीरे धीरे अपने बाएं हाथ पर लगी पट्टी को हटाना शुरू कर दिया। मांस पट्टी से चिपक गया क्योंकि वह धीरे धीरे छूट रहा था, जिससे उन्हें एक खूनी और रक्तरंजित दृश्य दिखाई दे रहा था क्योंकि उसके हाथ पर ढके हुए घाव एक बार फिर हवा के सामने आ गए थे। केवल एक नजर ने कमरे में मौजूद अन्य सभी लोगों को गहरी सांस लेने पर मजबूर कर दिया था। म्यूकियान फैन का पूरा हाथ ऐसा लग रहा था मानो उस पर खौलता हुआ तेल छिड़क दिया गया हो और मांस का एक भी हिस्सा पूरा नहीं था। लाल फफोले वाला मांस पीले मवाद से भरा हुआ था और बिल्कुल सड़े हुए मांस के टुकड़े जैसा लग रहा था।
उसकी छोटी उंगली का आधा सिरा पहले ही सड़ चुका था और सफेद उंगली की हड्डी खूनी गंदगी के नीचे दिखाई दे रही थी। खून और सड़ांध की अत्यधिक दुर्गंध अचानक कमरे में फैल गई। कियाओचू और अन्य लोग अचानक पीले पड़ गए। मुकियान फैन को अचानक अपने बारे में बहुत होश आया और वह जल्दी से अपनी पट्टियों को अपने घावों पर वापस लपेटने के बारे में सोच रहा था। तभी एक गोरे और छोटे हाथ ने पट्टी के दूसरे सिरे को पकड़ लिया जो मेज पर गिर गया था। मुकियान फैन के हाथ पर नासूर और सड़ते घावों को देखकर अदिति राजपूत की आंखें सिकुड़ गई। हाथ जिस स्थिति में था उसका प्रभाव उसके द्वारा पहले से तैयार किए गए जहरों के समान था, लेकिन सड़ने की गति के संदर्भ में यह अपेक्षाकृत कम था और ऐसा नहीं लग रहा था कि नया मांस उसके जैसा वापस उगाएगा। सड़ा हुआ हाथ कितना भयानक दृश्य था, इस बात से पूरी तरह से बेखबर अदिति राजपूत खड़ी हो गई और ध्यान से हाथ का करीब से निरीक्षण किया। अदिति राजपूत की हरकत से मुखियान फैन हैरान रह गए। इतने कम उम्र के युवक में डर का कोई लक्षण क्यों नहीं दिख रहा था? वह न केवल डर के मारे पीछे नहीं हट गया था, बल्कि अपनी स्थिति का ध्यानपूर्वक निरीक्षण करने के लिए करीब आ गया था। स्वर्ग जानता है कि वह स्वयं भी अपने शरीर पर सड़ते मांस से बुरी तरह घृणा करता था, लेकिन युवक ने एक भी पलक नहीं झपकाई थी और बिल्कुल शांत लग रहा था। मुकियान फैन अभी कुछ कहना ही चाहता था कि कियाओचू, जो उसके ठीक सामने बैठा था, ने अचानक उसे इशारा किया, उसे चुप रहने का इशारा किया और उसके बाद उसे एक दोस्ताना और जानने वाली मुस्कान भी दी। मुकियान फैन को नहीं पता था कि अदिति राजपूत उनसे क्या चाहती है, लेकिन मरने वाला आदमी होने के नाते उसे इसकी ज्यादा चिंता नहीं थी। यदि अदिति राजपूत डरती नहीं थी और करीब से देखना चाहती थी तो उसे अपने विद्रोही घाव दिखाने में कोई हिचकिचाहट नहीं थी। थोड़ी देर बाद अदिति राजपूत वापस अपनी सीट पर चली गई। जब उसने मुकियान फैन की ओर देखा तो उसकी आंखें ठंडी थी और उसने कहा, मैं कुछ मांस काटना चाहती हूँ। जब अदिति राजपूत के मुंह से ये शब्द निकले तो न केवल म्यूकियान फैन बल्कि कियाओ चू और फी यान के चेहरे पर भी बेहद हैरानी के भाव थे। कुछ मांस काटो? कैसा मांस? वह वास्तव में मुकियान फैन के हाथ से मांस का एक टुकड़ा काटना चाहती थी। मुकियान फैन की आंखें खुल गईं, उसे अभी अभी जो कुछ सुना था उस पर गंभीरता से संदेह हुआ। तुम मेरा मांस चाहते हो? भले ही उसने स्वीकार कर लिया था कि उसकी मृत्यु निकट थी, फिर भी म्यूकियान फैन अदिति राजपूत के शब्दों से बुरी तरह सदमे में था। हालांकि अदिति राजपूत इस बात से पूरी तरह अनजान थी कि उनका अनुरोध कितना पागलपन भरा था और उन्होंने शांति से सिर हिलाया। थोड़ा सा ही चलेगा। म्यूकियान फैन थोड़ी देर के लिए वहीं जम गया। उसे समझ नहीं आया कि इतना छोटे आकार का छोटा युवक इतना साहसी कैसे होगा। वह अपने हाथ पर लगे भयानक घावों से जरा भी नहीं घबराया था और अब तो वह अपने मांस का एक टुकड़ा भी काट देना चाहता था। क्या उसे यह घृणित नहीं लगा? मैं आपका भुगतान करूंगा, अदिति राजपूत शामिल हुई। मुकियान फैन ने तेजी से उसके सामने हाथ हिलाया, कोई जरूरत नहीं, कोई जरूरत नहीं। वैसे भी मैं अधिक समय तक जीवित नहीं रहूंगा। यदि आप वास्तव में चाहते हैं।
मुकियान फैन ने अपना जबड़ा भींच लिया और एक छोटा खंजर निकाल लिया। वैसे भी वह बर्बाद हो चुका था और घाव उसे इतना दर्द दे रहे थे कि उसे खाने और सोने में भी समस्या हो रही थी, इसलिए उसके मांस का एक छोटा सा हिस्सा काटने से उसे इससे ज्यादा कोई नुकसान नहीं होगा। चूँकि अदिति राजपूत ने उससे काली चट्टान खरीदी थी, वह पहले से ही उसका बहुत बड़ा उपकारक था और उसने अपने उपकारक से और अधिक पैसा लेना उचित नहीं समझा। जैसे ही वह बोल रहा था, मुखियान फैन अपने मांस का एक टुकड़ा काटने जा रहा था जब अदिति राजपूत ने उसे रोकने के लिए हाथ उठाया। मैं इसे करूंगा, अदिति राजपूत ने कहा। म्यूकियान फैन अवाक रह गया और उसने लकड़ी से खंजर घुमाया और अदिति राजपूत को सौंप दिया। अदिति राजपूत ने खंजर को कुशलता से पकड़ लिया, अपने पिछले जीवन में अनगिनत बार छुरी पकड़ चुकी है। अदिति राजपूत के खंजर पकड़ने के उल्टे तरीके को देखते हुए मुकियान फैन ने चुप रहने का फैसला किया। अदिति राजपूत ने एक पल के लिए म्यूकियान फैन के घावों का ध्यानपूर्वक निरीक्षण किया और जब म्यूकियान फैन को लगा कि युवक ने ऐसा करने की हिम्मत नहीं की है, तो अदिति राजपूत ने अचानक तेजी से और कुशलता से उसकी हथेली के किनारे को काट दिया और उसके चारों ओर मांस का एक पतला टुकड़ा काट दिया। उसके थंबनेल का आकार। खंजर को इतनी तेजी से संभाला गया कि थोड़ी देर बाद तक उसे दर्द का एहसास नहीं हुआ। एक ही फांक से अपने मांस का टुकड़ा काटते हुए अदिति राजपूत ने पलक भी नहीं झपकाई थी। उसने खंजर को ऊपर मांस के टुकड़े के साथ क्षैतिज रूप से पकड़ रखा था। उसने अपने दूसरे हाथ से अपने लबादे के भीतर से एक खाली बोतल निकाली और मांस के टुकड़े को उसमें डाल दिया। मुकियान फैन को अपनी आंखों के सामने के युवाओं का वर्णन करने के लिए शब्द नहीं मिल सके। युवक ने उसके सड़ते हुए मांस का एक टुकड़ा काट लिया था, लेकिन क्या उसने सचमुच इसे केवल एक बोतल में ही रखा था? क्या उसका इरादा इसे एक स्मारिका के रूप में रखने का था? सड़े हुए मांस के टुकड़े वाली बोतल को सावधानी से रखने के बाद अदिति राजपूत ने अपने लबादे के भीतर से एक और बोतल निकाली। मुकियान फैन के ठीक सामने हथेली के आकार की बोतल रखी गई। दिन में तीन बार, हर बार एक गोली। गर्म पानी के साथ लीजिए, अदिति राजपूत के रूखे और सरल निर्देश थे। न्यूकियान फैन को समझ में नहीं आया कि उस पर क्या हो रहा था और उसने केवल अदिति राजपूत को घूर कर देखा और अपनी आंखें घुमाकर अपने सामने दवा की बोतल को घूरने लगा। बोलने में अदिति राजपूत की असामान्य कंजूसी का आदी होने के बाद कियाओ चू ने जानबूझकर अपना गला साफ किया और म्यू कियान फैन को उदारतापूर्वक समझाया, दवा आपकी चोटों में मदद करेगी। जैसा तुमसे कहा गया है वैसा ही करो और यह ठीक रहेगा। मुकियान फैन को अचानक होश आया और उसने जल्दी से अपना सिर हिलाया, कोई जरूरत नहीं है, वैसे भी मेरी हालत पर दवा बर्बाद हो जाएगी। यह तथ्य कि आपने काली चट्टान खरीदी है काफी है और मैं इसके लिए बहुत आभारी हूँ। उन्होंने मना करने की कोशिश की और अदिति राजपूत को दवा वापस लौटाना चाहा। हालांकि अदिति राजपूत ने केवल दवा की बोतल पर एक नजर डाली और कमरे में लगी छोटी कांस्य घंटी को उठाया और धीरे से हिलाया। कमरे के बाहर मौजूद परिचारक तेजी से अंदर चला गया।
गर्म पानी, अदिति राजपूत ने कहा। परिचारक को जल्दी ही समझ आ गया कि अदिति राजपूत क्या मांग रही है और वह तेजी से कमरे से बाहर चला गया और गर्म पानी का बर्तन लेकर वापस लौटा, इससे पहले कि वह एक बार फिर दरवाजे से बाहर निकल जाता। गूंगा कियाओ, यहाँ, उसका मुंह खोलो। मुकियान फैन का चेहरा सदमे से पीला पड़ गया। म्यूकियान फैन पर कूदने से पहले कियाओ चू एक पल के लिए झिझका और तुरंत अपना मुंह खोल दिया। फी यान एक तरफ खड़ा हो गया और तेजी से बोतल से एक अमृत निकाला, उसे तुरंत म्यूकियान फैन के मुंह में फेंक दिया, जबकि रोंग रो ने गर्म पानी सीधे म्यूकियान फैन के मुंह में डाल दिया। ग्लग ग्लग। म्यूकियान फैन ने कई युवाओं के दबाव में खुद को अज्ञात अमृत निगलने के लिए मजबूर पाया। गर्म पानी के गले से अमृत उतरने के बाद ही कियाओ चू और अन्य लोगों ने म्यूकियान फैन को छोड़ा। म्यूकियान फैन के गले में जबरदस्ती डाला गया पानी लगभग दम घुटने से मर गया। वह बेप्सी से क्रूर युवकों के झुंड को देखता रहा और विरोध में बोलने ही वाला था कि अचानक उसे अपने पूरे शरीर में ठंडक का एहसास हुआ। उसके शरीर में लगातार होने वाली भयानक जलन का दर्द धीरे धीरे शांत हो रहा था और जैसे जैसे ठंडक का एहसास उस पर हावी होता गया, वह धीरे धीरे कम होता गया और उसका कष्टदायक दर्द दूर हो गया। उनकी आंखें बड़े आश्चर्य से फैल गईं और उन्होंने अदिति राजपूत को घूर कर देखा। अमृत केवल राहत प्रदान करेगा, अदिति राजपूत ने सरलता से कहा। वह अभी भी पूरी तरह से यह पता लगाने में सक्षम नहीं थी कि म्यू कियान फैन किस प्रकार के जहर से पीड़ित था और इसके लिए उचित मार्ग तैयार करने में सक्षम होने से पहले उसे कुछ परीक्षण करने तक इंतजार करना होगा। मुकियान फैन को गहरा सदमा लग रहा था। आखिरकार उसे समझ आ गया कि अदिति राजपूत उसके मांस का टुकड़ा क्यों चाहती थी। उसके सामने वाला युवक उसे जहर से ठीक करने का इरादा कर रहा था। मुकियान फैन अचानक खड़े हुए और अदिति राजपूत के सामने झुक गए। आपकी परोपकारिता को गहराई से याद किया जाएगा। जब तक मेरा बेकार जीवन रहेगा, इसकी कमान यंग मास्टर में रहेगी। अदिति राजपूत ने कोई जवाब नहीं दिया, लेकिन केवल म्यूकियान फैन पर एक नजर डाली। मुकियान फैन बहुत आभारी थे, लेकिन अदिति राजपूत और बाकी लोग जाने के लिए खड़े हो गए। उनके पास अन्य चीजें भी थी जिन पर उन्हें ध्यान देने की आवश्यकता थी। ब्लैक जेड स्टोन को पहले ही सराय में वापस भेज दिया गया था और अदिति राजपूत और उनके साथियों के वहां वापस आने के बाद उन्होंने तुरंत सराय के मालिक से पूछताछ की कि वे लोहार को कहां ढूंढ पाएंगे। स्थान हासिल करने के बाद फैन झुओ ने एक घोड़ा गाड़ी किराए पर ली और वहां पहुंचे। वह जल्द से जल्द ब्लैक जेड स्टोन से ब्लैक सिल्वर निकालना चाहता था। यदि वह अचानक अस्वस्थ महसूस करता तो रोंग रो उसके साथ जाता था। उस समय अदिति राजपूत के कमरे में केवल वह, कियाओ चू, फी यान और हुआ याओ थी। मुकियान फैन ने जो कहा था उसके बारे में भाई हुआ, आपके क्या विचार है? फे यान मेज पर बैठा था, उसका सामान्य शरारती व्यक्तित्व अनुपस्थित था और उसने अस्वाभाविक कठोरता के साथ पूछा। हुआ याओ ने थोड़ी सी नाराजगी के साथ उत्तर दिया, मुझे संदेह है कि डार्क सम्राट की कब्र हेवंस एंड क्लिफ के नीचे स्थित है।
आप क्यों कहते हो कि अदिति राजपूत ने पूछा तो उनकी रुचि बढ़ गई। हमारे पास एक नक्शा है और छोटी अदिति, तुम भी यह जानती हो। हम किंग युन कबीले से इस पर अपना हाथ रखने में कामयाब रहे और इस अवधि के दौरान जब हम जेफायर अकादमी के शाखा प्रभाग में थे, हम नक्शे के दूसरे टुकड़े के स्थान की जांच कर रहे थे और हमारे पास मौजूद नक्शे का भी अध्ययन कर रहे थे। फेई यान ने हमारे द्वारा ज्ञात विभिन्न क्षेत्रों के प्रत्येक मानचित्र को खोदा है और हमारे पास मौजूद मानव त्वचा मानचित्र से इसकी तुलना करने की कोशिश की है, लेकिन हम कोई मिलान नहीं ढूंढ पाए हैं। यदि हम मानचित्र को ध्यान से देखें तो भूभाग बहुत समतल है और इस पर कोई पहाड़ियां या पर्वत प्रतिबिंबित नहीं होते हैं। प्रारंभ में हमने सोचा था कि यह विस्तृत मैदानों वाला कोई स्थान हो सकता है, लेकिन म्यू कियान फैन ने जो कहा उसे सुनने के बाद मुझे संदेह है कि मानचित्र जिस स्थान को निर्दिष्ट कर रहा है वह वास्तव में हेवंस एंड क्लिफ के नीचे का इलाका है। हुआ याओ ने कहा। उसकी आंखें सिकुड़ गई। डार्क सम्राट की कब्र निचले दायरे में थी और यह बात उन सभी को पता थी। नक्शा मिलने से पहले उन्होंने पूरी तैयारी कर ली थी। फे यान ने जमीनों का भ्रमण किया था और अपनी क्षमताओं का उपयोग करके उन सभी क्षेत्रों का नक्शा तैयार किया था जहां वह गया था। वे खुद को उस दिन के लिए तैयार करना चाहते थे जब वे मानव त्वचा मानचित्रों का संग्रह पूरा कर लेंगे और कम से कम समय में डार्क सम्राट की कब्र का पता लगा लेंगे। लेकिन नक्शे का जो पहला टुकड़ा उन्हें मिला था वह फेई यान द्वारा संकलित किसी भी नक्शे से मेल नहीं खाता था। उन्होंने सोचा था कि शायद उन्हें जो नक्शा मिला है वह पर्याप्त रूप से पूरा नहीं है या हो सकता है कि नक्शे में निर्दिष्ट क्षेत्र ऐसे स्थान पर हो जहां वे पहले कभी नहीं गए हों। लेकिन उन्होंने कभी इस बात पर विचार नहीं किया कि उनके पास जो नक्शा था वह हेवेंस एंड क्लिफ के निचले हिस्से के इलाके का नक्शा था। मुकियान फैन के शब्दों के अनुसार हेवंस एंड क्लिफ के नीचे की भूमि बेहद विशाल थी और पूरी तरह से अभेद्य कोहरे से ढकी हुई थी, जिससे उसके लिए अन्वेषण करना असंभव हो गया था। और चट्टान के नीचे से वह जो एकमात्र चीज वापस लाया वह ब्लैक जेड स्टोन था जो केवल मध्य क्षेत्र में पाया जा सकता था। सभी संकेत उन्हें बिना किसी अनिश्चित शब्दों के बता रहे थे कि डार्क सम्राट की कब्र संभवतः स्वर्ग के अंतिम चट्टान से परे स्थित थी और बारह महलों के सभी सदस्यों की निर्दयता से हत्या कर दी गई थी और उनके परिवारों को जड़ से उखाड़ दिया गया था। उन्होंने वास्तव में इलाके का नक्शा तैयार किया था स्वर्ग की अंतिम चट्टान के नीचे। अन्यथा बारह महलों की जबरदस्त ताकत के साथ यह असंभव था कि वे अभी भी अंधेरे सम्राट की कब्र को ढूंढने में असमर्थ थे, अगर यह कहीं और होता। लेकिन यदि वह स्थान पूरी तरह से जालों से भरा हुआ था और पूरी तरह से अभेद्य कोहरे से ढका हुआ था, तो उस स्थान का पता लगाने के लिए एक पूर्ण और सटीक मानचित्र की आवश्यकता होगी। म्यूकियान फैन ने उल्लेख किया कि कुछ समय पहले किसी ने हेवेंस एंड क्लिफ के नीचे की स्थिति की जांच करने के लिए उन्हें मिशन सौंपने के लिए उनसे संपर्क किया था। इसका मतलब यह होगा कि वे लोग संभवतः मानचित्र का एक हिस्सा अपने पास रख सकते हैं।
क्या वे बारह महलों से थे या उनके लिए काम करने वाला कोई था? या हो सकता है जिस व्यक्ति ने म्यूकियान फैन को खोजा था वह जेफायर अकादमी का वह व्यक्ति था जिसके पास नक्शा था। फेई यान ने अपनी ठुड्डी को रगड़ा और उसकी भौह सोच में डूब गई। यह निचले क्षेत्र में बारह महलों की आभारी शक्तियों में से एक होना चाहिए, अदिति राजपूत ने दृढ़तापूर्वक कहा, अपने बारे में बहुत आश्वस्त लग रही थी। क्यों? फेई यान आश्चर्यचकित होकर बैठ गया। अदिति राजपूत ने उत्तर दिया, बारह महल अभी भी नक्शों के अपने संग्रह को पूरा करने के लिए सभी तरीकों और साधनों की कोशिश कर रहे हैं, तो स्वाभाविक रूप से इसका मतलब है कि उन्हें दृढ़ता से संदेह है कि डार्क सम्राट की कब्र हेवंस एंड क्लिफ के नीचे है, और वे जानते हैं वहां के इलाके की खराब परिस्थितियों के कारण, इसलिए वे इतने मूर्ख नहीं होंगे कि म्यूकियान फैन और उसके भाइयों के समूह को उस स्थान के सटीक स्थान का पता लगाने के लिए कहें। यदि मेरा अनुमान सही है तो बारह महल पूरी तरह से निश्चित नहीं है कि डार्क सम्राट की कब्र हेवंस एंड क्लिफ के नीचे है या नहीं, और वे केवल अनुमान लगा रहे हैं, और इसलिए उन्होंने उस स्थान की ओर कोई महत्वपूर्ण और स्पष्ट कदम नहीं उठाया है। यह हालिया अभियान अवश्य ही महलों में से किसी एक का काम रहा होगा जो हेवेंस एंड क्लिफ के सुरागों का पता लगाने में कामयाब रहा और यहाँ अपनी अनुबंधित शक्तियों को आदेश दिया। इस बीच जिस व्यक्ति को आदेश मिला था वह स्वयं इसे पूरा करने के लिए तैयार नहीं था और उसने म्यूकियान फैन और उसके बैंड को जगह का पता लगाने का काम सौंपा। अदिति राजपूत ने आगे बढ़ने से पहले एक क्षण सोचा। मुकियान फैन ने जो कहा उसके अनुसार जिस व्यक्ति ने उसे मिशन सौंपा था उसे हेवंस एंड क्लिफ के नीचे के खतरों के बारे में अवगत कराया गया है और मुझे नहीं लगता कि वह कोई अन्य कदम उठाएगा निकट भविष्य में। हेवेंस एंड क्लिफ बारह महलों द्वारा सिर्फ एक अनुमान था और वे निश्चित रूप से इस तथ्य का पता लगाने में सक्षम नहीं थे, इसलिए उन्होंने अनकहे खतरों से भरी जगह पर अपनी सारी ताकत लगाने की हिम्मत नहीं की। इन सब पर विचार करते हुए बारह महलों के लोग इससे पहले स्वर्ग की अंतिम चट्टान पर गए होंगे, लेकिन परिणाम म्यूकियान फैन और उनके भाइयों की तुलना में बहुत बेहतर नहीं रहा होगा। हेवंस एंड क्लिफ के बारे में अफवाहें स्वयं बारह महलों द्वारा फैलाई गई होंगी ताकि उन लोगों को आकर्षित किया जा सके जो सच्चाई नहीं जानते थे और वे हेवंस एंड क्लिफ की ओर बढ़कर इसकी तलाश कर सके ताकि उन्हें उस जगह के बारे में और अधिक सुराग मिल सके। तो क्या हमें स्वर्ग की अंतिम चट्टान पर एक नजर डालनी चाहिए? कियाओ चू थोड़ा उत्साहित महसूस कर रहा था। यदि डार्क एम्परर की कब्र वास्तव में हेवंस एंड क्लिफ पर थी, भले ही उन्हें एक दशक तक वहां रहना पड़े, तो वे डार्क एम्परर की कब्र को खोजने के लिए ऐसा करेंगे। हुआ याओ ने धीरे से चेतावनी दी, आप इसे बहुत सरलता से देख रहे हैं। यदि डार्क सम्राट का मकबरा इतनी आसानी से स्वर्ग की अंतिम चट्टान के नीचे स्थित हो सकता है, तो बारह महल इतने चिंतित नहीं होंगे। मुकियान फैन ने यह भी कहा था कि उनमें से ग्यारह हेवेंस एंड क्लिफ के नीचे चले गए थे और वहां केवल दो दिन रुके थे, लेकिन उस स्थान पर केवल सौ मीटर ही आगे बढ़ पाए थे। ग्यारह लोगों में से केवल एक ही जीवित बाहर आया था और इससे आपको अंदाजा हो जाएगा कि हेवेंस एंड क्लिफ का तल कितना खतरनाक है।
क्षेत्र के पूर्ण मानचित्र के बिना उस स्थान पर जाने से केवल निश्चित मृत्यु होगी। वह जाने के लिए अनिच्छुक नहीं था, लेकिन कई अन्य विचार करने थे। यदि वे सभी हेवंस एंड क्लिफ पर मर जाते तो उनके माता पिता पर हुए क्रूर अन्याय का बदला लेने वाला कोई नहीं होता। कियाओ चू शांत हो गया। वह जानता था कि हुआ याओ जो कह रहा था वह सही था। अदिति राजपूत ने लॉर्ड मेह मेह के छोटे खुर को दबाया और अपनी आंखें नीची करते हुए कहा, हम जा सकते हैं। डार्क सम्राट की कब्र का पता लगाने के लिए यह बिल्कुल आवश्यक नहीं है। हेवंस एंड क्लिफ के निचले भाग की वास्तविक स्थिति को पहले से ही देख लेना अभी भी एक अच्छा विचार हो सकता है। हम ऐसा कर सकते हैं, लेकिन हम नहीं जानते कि स्वर्ग की अंतिम चट्टान कहाँ है। कियाओ चू ने अपना सिर खुजलाते हुए कहा। हुआ याओ अचानक हंसा और उसने अदिति राजपूत की ओर देखा। उसकी आंखों में अचानक समझ दिख रही थी। आप मुकियान फैन को इसी कारण से बचाना चाहते थे? अदिति राजपूत ने सिर हिलाया। कियाओ चू थोड़ा भ्रमित था और सौभाग्य से हुआ याओ उसे समझाने को तैयार था। तथ्य यह है कि छोटी अदिति म्यूकियान फैन की जान बचाने के लिए तैयार थी क्योंकि केवल म्यूकियान फैन ही जानती थी कि स्वर्ग की अंतिम चट्टान कहाँ है। इससे भी अधिक वह चट्टान के नीचे तक भी चला गया था और वह हेवेंस एंड क्लिफ के बारे में किसी अन्य की तुलना में अधिक जानता है। यदि हम उसे अपने साथ ला सके तो हेवेंस एंड क्लिफ पर जाना कोई कठिन कार्य नहीं होगा। जैसा कि छोटी अदिति ने कहा, हमें अंधेरे सम्राट की कब्र का पता लगाने के लिए जल्दबाजी करने की जरूरत नहीं है, बल्कि नीचे जाकर देखने की जरूरत है। यह सुनिश्चित करने के लिए कि क्या यह एक संभावित लक्ष्य है, काफी अच्छा होगा। कियाओ चू को अचानक ज्ञान प्राप्त हुआ और उसने अत्यंत प्रशंसा भरी दृष्टि से अदिति राजपूत की ओर देखा। छोटी अदिति, क्या तुम कुछ ज्यादा ही होशियार नहीं हो? तुमने वास्तव में बहुत आगे की सोच रखी है। उसने सोचा था कि अदिति राजपूत ने मुकियान फैन की दयनीय स्थिति देखी थी और इससे उसमें परोपकारिता आई थी और उसे उम्मीद नहीं थी कि छोटी सी लड़की ने इतनी आगे की योजना बनाई होगी। अदिति राजपूत ने भौहें उठाई, लेकिन कोई जवाब नहीं दिया। दरअसल एक और चीज है जिसके बारे में मैं आप लोगों से बात करना चाहूंगा। हुआ याओ की अभिव्यक्ति अचानक झिझकने लगी। कियाओ चू के चेहरे की मुस्कान भी फीकी पड़ गई। भाई हुआ जिस बारे में बात करना चाहता है वह लिटिल झुओ के बारे में है, है ना? हुआ याओ ने सिर हिलाया। फैन झुओ को ब्लैक जेड रॉक और ब्लैक सिल्वर के बारे में क्यों पता होगा? यह सचमुच मुझे हैरान कर देता है। मेरा इरादा उस पर संदेह करने का नहीं है, लेकिन यह तथ्य कि वह उन चीजों के बारे में जानता है अजीब लगता है। हुआ याओ और अन्य लोग काफी समय तक निचले क्षेत्र में रहे थे और वे जानते थे कि निचले क्षेत्र के लोग क्या चीजें जानते हैं और क्या नहीं जानते हैं। फैन झुओ का ज्ञान निश्चित रूप से उस सीमा को पार कर गया था जो निचले क्षेत्र का कोई व्यक्ति जानता होगा। हालांकि वे एक दूसरे को लंबे समय से नहीं जानते थे, लेकिन हुआ याओ और अन्य लोगों ने महसूस किया था कि फैन झुओ काफी अच्छा था और यही एकमात्र चीज थी जिसे वे नहीं समझते थे। हम वह जेफायर अकादमी के हेडमास्टर का बेटा है। क्या यह संभव हो सकता है कि जेफायर अकादमी में वह व्यक्ति जिसके संपर्क में बारह महल है, वह स्वयं हेडमास्टर हो? इसलिए फैन झुओ ने उन लोगों से मध्य क्षेत्र के बारे में कुछ बातें सुनी थी। कियाओ चू वास्तव में फैन झुओ के बारे में बुरी दृष्टि से सोचने में अनिच्छुक था क्योंकि उसने पाया था कि फैन झुओ उसकी आंखों को अच्छा लगता है।
फैन झुओ उनकी स्पिरिट रिंग बनाने में मदद करने के लिए इधर उधर दौड़ रहा था और उसे संदेह था कि वह कुछ ऐसा है जो वह नहीं करना चाहता था। यह संभव हो सकता है, हुआ याओ ने सिर हिलाया। यदि ऐसा मामला था तो यह उचित होगा कि फैन झुओ को ब्लैक जेड रॉक और ब्लैक सिल्वर के बारे में कैसे पता चला और यह उनके सभी संदेहों का उत्तर देगा। पहले किंग यून कबीले का वह व्यक्ति जिसके संपर्क में पैलेस ऑफ फायर डेमंस था, वह के कांगजू था और क्या के कांगजू ने लोन स्मोक नहीं कर लिया था? अगर यह वास्तव में फैन झुओ के पिता के साथ है तो हमें भविष्य में इसके लिए पूछने पर थोड़ा और विनम्र होना याद रखना होगा। जब कियाओ चू ये शब्द बोल रहा था तो उसकी नजर अनजाने में अदिति राजपूत पर पड़ गई थी। उसे अब भी अच्छी तरह याद है कि अदिति राजपूत किंग यून कबीले में किस तरह के अत्याचार करने में सक्षम थी। लेकिन अदिति राजपूत पूरी तरह से अप्रभावित दिखती है, उनके चेहरे पर शांति का सागर है। लेकिन इससे पहले कि हम तथ्यों के बारे में आश्वस्त हो, हमें लिटिल झुओ से इसके बारे में एक भी शब्द नहीं बोलना चाहिए, कियाओ चू ने सचेत रूप से कहा। फैन झुओ अब तक एक महान साथी रहा था और अगर फैन झुओ को एहसास हुआ कि ज़ेफिर अकादमी में उन सभी का असली कारण उसके पिता का नक्शा चुराना था, तो वह निश्चित रूप से दिल टूट गया होगा। हुआ याओ ने सहमति में सिर हिलाया और यहाँ तक कि फी यान ने भी इसे मंजूरी दे दी। जाहिर है, उन्होंने फैन झुओ को एक बीमार और कमजोर, भोला और मासूम युवा के रूप में देखा। हालांकि अदिति राजपूत ने चुपके से अपने होठों को काट लिया। कितना भोला। कुछ साथियों ने अपनी योजनाओं को अंतिम रूप दिया और अपनी आत्मा के छल्ले बनाने के बाद हेवेंस एंड क्लिफ की यात्रा के लिए समय निकालने की तैयारी की। लेकिन उससे पहले उन्हें म्यूकियान फैन के शरीर को ठीक करना था और वो अहम जिम्मेदारी एक बार फिर अदिति राजपूत के कंधों पर आ गई। ब्लैक सिल्वर को ब्लैक जेड रॉक के इतने बड़े टुकड़े को निकालने के लिए काफी लंबे समय की आवश्यकता थी। फैन झुओ और रोंग रो ने कीमत पर बातचीत करने के बाद ब्लैक जेड रॉक को स्मिथी में छोड़ दिया और चले गए। वैसे भी कोई नहीं पहचान पाएगा कि वह क्या था और उन्हें इस बात की चिंता नहीं थी कि कोई इसे चुराना चाहेगा। सराय में लौटने के बाद वे सभी अपने अपने कार्यों में व्यस्त हो गए और किसी ने भी स्वर्ग की अंतिम चट्टान के बारे में एक शब्द भी उल्लेख नहीं किया। जैसे ही अंधेरा हो रहा था, अदिति राजपूत बाहर गई और हर जगह उन चीजों की तलाश करने लगी जिनकी उसे अपनी दवाएं और अमृत बनाने के लिए जरूरत थी। लेकिन चूंकि ज़ेफिर अकादमी में किसी ने अमृत की खेती नहीं की, इसलिए चैन लिन टाउन में ऐसी वस्तुएं बहुत लोकप्रिय नहीं थी और बहुत से लोग उन वस्तुओं को नहीं ले जाते थे। बहुत खोजबीन के बाद अदिति राजपूत आखिरकार एक छोटी सी दुकान में अमृत की खेती के लिए एक छोटा और सरल स्टोव ढूंढने में कामयाब रही। स्टोव केवल हथेली के आकार का था और शुद्ध तांबे से बना था। इसे खराब तरीके से बनाया गया था, लेकिन यह अस्थायी रूप से अपने उद्देश्य को पूरा करेगा। औषधीय दुकान की एक और यात्रा करने के बाद, जहां उन्होंने कुछ जड़ी बूटियां खरीदी, अदिति राजपूत वापस सराय में गई और मुकियान फैन के मांस में जहर के बारे में अध्ययन करना शुरू कर दिया। उसने बिना आराम किए रात भर काम किया। सुबह जब हुआ याओ ने उसके कमरे में प्रवेश करने के लिए दरवाजा खटखटाया, तो जब वह दरवाजा खोलने आई तो उसने उसे अपने हाथों में कुछ औषधीय बोतलें लिए खड़ा पाया। उसने उस पर एक नजर डाली और अपने काम में लग गई।
कियाओ चू चाहता था कि मैं आपसे पूछूं कि हम दोबारा नीलामी घर में कब जा रहे हैं। हुआ याओ को इस बात में बहुत दिलचस्पी थी कि अदिति राजपूत किस काम में व्यस्त थी, क्योंकि उसने कभी अदिति राजपूत को अपनी दवा बनाते हुए नहीं देखा था। वह हमेशा इस छोटे आकार के युवा के बारे में गहरी जिज्ञासा रखता था, जिसके पास ऐसे अनुकरणीय चिकित्सा कौशल थे और जो अद्भुत अमृत पैदा करने में भी सक्षम था। आज अदिति राजपूत ने बड़ी सादगी से जवाब दिया। इतना कहने पर उसने अपने हाथों में मौजूद सभी चीजें नीचे रख दी और मेज पर फेंकने से पहले अपने ब्रह्मांड बोरे से कुछ अमृत और स्पिरिट स्टोन निकाले। उसने अमृत की ओर इशारा किया और हुआ याओ को उनके प्रभावों का एक सरल विवरण दिया, इससे पहले कि उसने उन सभी को एक बंडल में लपेटा और हुआ याओ की बाहों में डाल दिया। उन सभी को बेच दो, अदिति राजपूत ने रूखेपन से कहा। केवल स्पिरिट पत्थरों को बेचना वास्तव में उसके खर्चों को कवर करने के लिए पर्याप्त नहीं हो सकता है। अदिति राजपूत के जेफिर अकादमी में लौटने के बाद उनका इरादा अमृत की खेती के लिए उपकरणों का एक पूरा सेट हासिल करने का था और चूंकि चैन लिन टाउन में इस विषय पर कोई विशेष स्टोर नहीं था, इसलिए उन्हें उन्हें कस्टम तरीके से बनवाना होगा और इसकी लागत होगी उसकी एक और अच्छी रकम। आवश्यक जड़ी बूटियों की अतिरिक्त लागत के साथ व्यय काफी अधिक हो जाएगा। हुआ याओ का चेहरा थोड़ा उलझन में लग रहा था क्योंकि वह अमृत के उस गुच्छे को देख रहा था जिसे अदिति राजपूत ने उसकी बाहों में डाल दिया था। उनका परिचय सुनने के बाद वह जमीन पर जड़वत खड़ा हो गया और एक कदम भी नहीं बढ़ा। तुम सच में ये सब बेचना चाहते हो? यदि वह निर्णय करे तो ये सभी अमृत अच्छे थे। हालांकि वे उन स्वर्गविरोधी अमृतों से तुलना नहीं कर सकते जिन्हें अदिति राजपूत ने पहले जेफायर अकादमी के द्वार के सामने बेचा था, फिर भी इन अमृतों में अभी भी बहुत दुर्लभ और अनुकरणीय प्रभाव थे। इतने सारे अमृत और वह बिना पलक झपकाए उन सबको बेचने को तैयार थी। मम्म, मेरे पास अब बस इतना ही है, अदिति राजपूत ने सिर हिलाया। उसके अमृतों का भंडार थोड़ा कम चल रहा था और वह अच्छे अमृतों को किसी भी तरह दूसरों को नहीं बेचती थी। वह इन्हें उन लोगों के लिए छोड़ना पसंद करेगी जिन्हें वह महत्व देती है और यह उसके लिए अधिक मायने रखेगा। जेफिर अकादमी में खर्चे अत्यधिक थे और वह अकादमी में रहने के समय का उपयोग कुछ अमृत की खेती करने और उन्हें चैन लिन नीलामी घर में बेचने के लिए करना चाहती थी। उनका इरादा इस बार सबसे पहले शुरुआती ट्रायल रन चलाने का था। अगर नतीजे अच्छे रहे तो वह अपनी योजनाओं को आगे बढ़ाएंगी। चूंकि अदिति राजपूत को इस दुनिया में पैसे की अवधारणा पर अच्छी पकड़ नहीं थी, इसलिए अदिति राजपूत के लिए यह वास्तव में आसान था। अदिति राजपूत के लिए यह आसान था, लेकिन हुआ याओ के लिए यह असंभव था। अगर उसे यह नहीं पता होता कि उसकी बाहों में कैद ये सभी अमृत अदिति राजपूत द्वारा पुनः उत्पन्न किए जा सकते हैं, तो वह वास्तव में वहां एक भी अमृत छोड़ना नहीं चाहता। अकेले जाओ और अपना रूप बदलना याद रखो, अदिति राजपूत हुआ याओ को आखिरी याद दिलाना नहीं भूली। वह चांगले एक दिन पहले चांद लिन नीलामी घर में उन सभी को जानता था। अगर वे एक बार फिर अपनी असली पहचान के साथ सामने आए तो निश्चित तौर पर उनके बारे में कई अफवाहें फैलनी शुरू हो जाएंगी। अनावश्यक परेशानी से बचने के लिए अदिति राजपूत को कम से कम हुआ याओ को इसकी याद तो दिलानी ही पड़ी। मैं करूंगा, हुआ याओ ने उसके चेहरे पर हाथ फेरते हुए कहा। वह सोच रहा था कि उसे किस प्रकार की दृष्टि अपनानी चाहिए जो स्थिति के लिए उपयुक्त हो।
सभी तैयारियां हो जाने के बाद हुआ याओ ने खुद को एक मध्यम आयु वर्ग के व्यक्ति में बदल लिया और चैन लिन नीलामी घर की ओर बढ़ गया, जहां उसने सभी वस्तुएं हे चांगले को सौंप दी। जब तक वह वापस आए तब तक दोपहर के भोजन का समय हो चुका था और सभी साथी अदिति राजपूत के कमरे में इकट्ठा हो गए जैसे कि मौन समझ में थे और दोपहर के भोजन का इंतजार करने लगे। भाई हुआ, सब निपट गया, कियाओ चू ने हुआ याओ को देखकर पूछा और उसके चेहरे पर एक बड़ी मुस्कान के साथ उसकी ओर चल रहा था। हालांकि फैन झुओ को बहुत आश्चर्य हुआ जब उसने अपरिचित मध्यम आयु वर्ग के व्यक्ति को देखा और कियाओ चू को उस व्यक्ति को भाई हुआ कहकर संबोधित करते सुना। हुआ याओ को लगा कि उसे फैन झुओ के सामने छिपने की जरूरत नहीं है और उसने अपना चेहरा थोड़ा ढकने के लिए हाथ उठाया। उसकी त्वचा के नीचे की हड्डियां तुरंत बदलनी शुरू हो गई और पलक झपकते ही वह एक बार फिर से आकर्षक रूप से सुंदर युवा में बदल गया। फैन झुओ की आंखें चौड़ी हो गई और उसके होंठ कांपने लगे क्योंकि उसकी आंखें हुआ याओ को विचित्र दृष्टि से देख रही थी। छोटी झुओ, अपने आप को शांत करो। अपने रूप को बदलने की भाई हुआ की कला उनके लिए हमेशा बहुत आसान रही है। फेई यान ने फैन झुओ को कंधे पर थपथपाते हुए आश्वस्त किया। उसके चेहरे पर यह बिल्कुल सामान्य है अभिव्यक्ति के साथ। बोन शिफ्टर्स ट्राइब, तीन शब्द अचानक फैन झुओ के मुंह से निकले। उस पल कमरे में अदिति राजपूत को छोड़कर मौजूद सभी लोगों के चेहरों के भाव बदल गए। बोन शिफ्टर्स जनजाति मध्य क्षेत्र की प्रमुख जातियों में से एक थी। उनके पास अपने शरीर के भीतर हड्डियों के आकार और आकार को नियंत्रित करने की क्षमता थी और यह नाम केवल मध्य क्षेत्र के लोग ही जानते थे। जब उन्हें एहसास हुआ कि फैन झुओ को ब्लैक जेड स्टोन और ब्लैक सिल्वर के बारे में पता था, तब भी वे इसका इलाज करने में सक्षम थे, जैसे कि फैन झुओ ने बारह महलों के लोगों से उनके बारे में सुना था जो उसके पिता के संपर्क में थे। लेकिन उसने यह भी दिखाया था कि वह यह पहचानने में सक्षम था कि हुआ याओ बोन शिफ्टर्स जनजाति से था। बोन शिफ्टर्स अब संख्या में कम थे और मध्य क्षेत्र में भी व्यापक रूप से नहीं देखे गए थे। हालांकि बारह महलों के लोग इस जनजाति के बारे में जानते थे, लेकिन उनके पास यहाँ दूसरों से इसका उल्लेख करने का कोई अच्छा कारण नहीं था। तो फैन झुओ को इसके बारे में कैसे पता चला? उनकी सबकी निगाहें फैन झुओ पर टिकी थी। फैन झुओ की आंखों में आश्चर्य धीरे धीरे कम हो गया और उसने अपना सिर थोड़ा नीचे कर लिया। उसका पीला सुंदर चेहरा छाया में छिपा हुआ था और वे उसके चेहरे पर भाव नहीं देख सके। हालांकि जब हर कोई चिंतित हो रहा था, फैन झुओ ने अचानक अपने हाथों से अपना चेहरा ढक लिया और उसके गले से हंसी की एक श्रृंखला फूट पड़ी। कोई आश्चर्य नहीं, कोई आश्चर्य नहीं, जब मैंने ब्लैक जेड स्टोन और ब्लैक सिल्वर के बारे में उल्लेख किया तो आप लोगों ने ऐसी प्रतिक्रिया दी। कोई आश्चर्य नहीं कि आप सभी हेवंस एंड क्लिफ में इतनी रुचि रखते हैं। मुझे इसका अनुमान लगाना चाहिए था पहले। फैन झुओ अपनी हंसी नहीं रोक सका, उसके कंधे लगातार हंसी के झोंके से फूल रहे थे। अचानक फैन झुओ ने अपना सिर उठाया। उस प्रसन्नता का कोई निशान नहीं था जो अभी अभी उस पर हावी हुई थी। उसकी स्पष्ट आंखें चमक उठीं, लेकिन अब उनमें एक भयानक द्वेष भर गया। वे आंखें कियाओचू और उनमें से प्रत्येक पर घूम गई। उसके होंठ शैतानी से कोनों पर मुड़ गए। आप लोग बारह महलों में से किस महल के निवासी हैं?
कियाओ चू और अन्य लोग अपनी जगह पर जम गए। फैन झुओ के शब्द उन सभी को एक संकेत भेज रहे थे। वह मध्य क्षेत्र के बारे में जानता है और वह बारह महलों के बारे में जानता है। छोटी झुओ, यहाँ क्या हो रहा है? फैन झुओ के चेहरे पर अचानक बदलाव देखकर कियाओ चू को नहीं पता था कि उस पल में कैसे प्रतिक्रिया देनी चाहिए। वह मृदुभाषी और सौम्य युवक अचानक अपनी आंखों में इतना तीव्र द्वेष दिखाने में सक्षम हो गया। फैन झुओ ने कियाओ चू और अन्य लोगों के भावों को उन आंखों से देखा। अचानक उसकी अभिव्यक्ति फिर से बदल गई और उसकी सामान्य सौम्य और सौहार्दपूर्ण मुस्कान पर वापस लौट आई। फैन झुओ ने कियाओ चू और अन्य लोगों के भावों को उन आंखों से देखा। अचानक उसकी अभिव्यक्ति फिर से बदल गई और उसकी सामान्य सौम्य और सौहार्दपूर्ण मुस्कान पर वापस लौट आई। अगर मैंने आप लोगों को डरा दिया हो तो मुझे खेद है, फैन झुओ ने माफी मांगते हुए सभी की ओर देखा। कियाओ चू की अभिव्यक्ति लकड़ी जैसी थी क्योंकि वह नहीं जानता था कि कैसे प्रतिक्रिया देनी है। हुआ याओ फैन झुओ को घूरते हुए भौहें चढ़ा रहा था। वह इसका उल्लेख नहीं करना चाहता था, लेकिन फैन झुओ की प्रतिक्रिया उसकी अपेक्षा से बिल्कुल अलग थी। यदि उसने केवल मध्य क्षेत्र के बारे में बातें सुनी थी तो उसने इतनी दृढ़ता से प्रतिक्रिया क्यों दी? और अगर वह गलत नहीं था तो फैन झुओ की आंखें पहले शुद्ध हत्या और नफरत से भरी हुई थी। उसे बारह महलों से नफरत थी? क्यों? हुआ याओ ने अंततः कहा, आप मध्य क्षेत्र से हैं। फैन झुओ ने तथ्य नहीं छिपाया और सिर हिलाया। उन्होंने हुआ याओ और अन्य लोगों की ओर देखा और मुस्कुराते हुए कहा, जैसा कि आप सभी हैं, क्या मैं गलत हूँ? भाई हुआ, गूंगा कियाओ, छोटी यान, छोटी रुओ और छोटी अदिति? नहीं नहीं, छोटी अदिति नहीं है, क्योंकि छोटी अदिति ने मेरी बातों पर जरा भी प्रतिक्रिया नहीं दी। फैन झुओ ने अपनी ठुड्डी रगड़ी, उसका चेहरा मुस्कुराहट में बदल गया। आपका अनुमान सही है, हुआ याओ ने सिर हिलाया और कहा। तुम्हें बारह महलों से द्वेष है? हुआ याओ ने थोड़ा हैरान होकर पूछा। पहले द्वेष की प्रबल आभा अचानक पूरी तरह गायब क्यों हो गई और अब इसका कोई निशान भी नहीं है? पहले उन आंखों के भीतर जो घृणा थी वह किसी भी तरह से उन सभी की भावनाओं से कम नहीं थी, लेकिन यह इतनी तेजी से फीका क्यों पड़ गया? हम सहअस्तित्व में नहीं रह सकते। फैन झुओ की मुस्कान चौड़ी हो गई, लेकिन उसकी आंखों में कोई खुशी नहीं थी। क्यों? हुआ याओ कायम रहा। उसी कारण से जैसे आप सभी यहाँ हैं। क्या यह सही नहीं है? फैन झुओ ने हंसते हुए कहा। हुआ याओ आश्चर्यचकित था। फैन झुओ ने आगे कहा, मैंने सोचा था कि आप लोग बारह महलों से थे, लेकिन जब मैंने पहले स्पष्ट रूप से इतनी मजबूत शत्रुता प्रदर्शित की थी तो आप सभी ने इस पर कड़ी प्रतिक्रिया नहीं दी थी, बल्कि हैरान दिखे थे और कोई इरादा नहीं दिखाया था मुझे मार रहा है। जैसे ही आप सभी को पता चला कि मेरे पास बारह महलों के खिलाफ मजबूत दुर्भावनापूर्ण इरादे थे, आप में से किसी ने भी मेरे खिलाफ कोई कदम नहीं उठाया और अंततः मुझे बताया कि आप लोग बारह महलों से नहीं थे और मुझे विश्वास नहीं है कि बारह महल उनमें आप जैसे सच्चे और ईमानदार लोग होंगे। दुर्भावनापूर्ण हत्या शुरू में एक परीक्षण थी और परिणामों ने फैन झुओ को राहत की सांस दी थी। सौभाग्य से वे दुश्मन नहीं थे। आपने कहा कि आप हमारे जैसे ही हैं, इसका क्या मतलब है? हुआ याओ के दिमाग में एक अनुमान सामने आया और इसने उसे थोड़ा चिंतित कर दिया और इसने उसे प्रत्याशा से भर दिया।
फैन झुओ ने थोड़ा हंसते हुए कहा, बहुत पहले डार्क सम्राट की कब्र का पता लगाने की अपनी खोज में बारह महलों ने अनगिनत उच्च कुशल प्रतिपादकों को भेजा था और उनमें से केवल कुछ ने ही इसे अंततः पाया था। वे कुछ लोग अलग अलग महलों से आए थे और एक दूसरे को दबाने और कम करने के लिए उन्होंने एक दूसरे की पीठ पर नक्शे का एक हिस्सा खींचा और अपने मिशन पर रिपोर्ट करने के लिए लौट आए। लेकिन उन्होंने यह उम्मीद नहीं की थी कि आखिरकार उनकी वापसी का इंतजार उन शक्तियों से विश्वासघात था जिनकी उन्होंने क्रमशः सेवा की थी। वे सभी मारे गए और यहाँ तक कि उनके परिवारों को भी नहीं बख्शा गया। फैन झुओ की स्माइली आंखों में हल्की सी ठंडक का एहसास था। उसकी नजर एक बार फिर हुआ याओ, कियाओचू, फेई यान और रोंग रो पर पड़ी, एक के बाद एक। जब नरसंहार को अंजाम दिया जा रहा था तो एक आदमी गुप्त रूप से उनके बीच घुस गया और उन परिवारों के छोटे बच्चों को बचा लिया। बचाए गए बच्चों में से एक बोन शिफ्टर्स जनजाति का था। यदि मैं गलत नहीं हूं तो आप सभी को वही बच्चे होना चाहिए जिन्हें तब से बचाया गया था। फैन झुओ के तर्क ने हुआ याओ और अन्य लोगों को बहुत चौंका दिया। उन सभी ने हुआ याओ को विचित्र दृष्टि से देखा, उनकी आंखें सदमे और अनिश्चितता से भर गई। फिर आप कौन हो सकते हैं? वह मध्य क्षेत्र का इतिहास जानता था और वह जानता था कि बारह महल अंधेरे सम्राट की कब्र की खोज कर रहे थे। तो फैन झुओ की असली पहचान क्या थी? फैन झुओ फूट फूट कर मुस्कुराए। मैं हेवंस एंड क्लिफ पर छोड़ दिया गया एक अनाथ हूँ। उन वर्षों में बारह महलों ने अपने लोगों की भीड़ भेजी थी और उनके बीच चतुर और बुद्धिमान लोगों की कोई कमी नहीं थी। हालांकि वे उन शक्तियों के प्रति वफादार थे जिनकी उन्होंने सेवा की थी, फिर भी उन्होंने अपने कार्यों में तर्कसंगता का एक अंश बरकरार रखा। फैन झुओ के माता पिता ऐसे ही एक उदाहरण थे। वे हुआ याओ और अन्य लोगों के परिवार के सदस्यों की तुलना में एक कदम बाद में डार्क सम्राट की कब्र पर पहुंचे थे, लेकिन उन लोगों के साथ अपने समझौते में भाग लेने के लिए मजबूर किया गया था जो पहले पहुंचे थे। मध्य क्षेत्र में लौटने से पहले उन सभी ने अपनी पीठ पर मानचित्र का एक हिस्सा गुदवाया था। लेकिन फैन झुओ के जैविक पिता को लगा कि कुछ ठीक नहीं है। वह फैन झुओ और उसकी पत्नी को अपने साथ वापस नहीं लाया, बल्कि उन्हें अस्थायी रूप से हेवेंस एंड क्लिफ के पास बसा दिया था। अफसोस, जब वह मध्य क्षेत्र में वापस लौटा तो जो उसका इंतजार कर रहा था वह पूरी तरह से एक दोहा स्वप्न था। उसे दोबारा वापस जाकर अपनी पत्नी और बच्चे को देखने का मौका नहीं मिला। उनके साथ उनके पूरे परिवार की हत्या कर दी गई थी और फैन झुओ की मां को उनकी आंखों के ठीक सामने मार दिया गया था, जबकि उन्हें बारह महलों के लोगों के हमले से गंभीर चोटें आई थी और उनके शरीर को मांसाहारी जानवरों के लिए भोजन बनने के लिए जंगलों में छोड़ दिया गया था। सौभाग्य से फैन क्यूई समय पर वहां पहुंच गई थी और गंभीर रूप से घायल फैन झुओ को बचा लिया था। फैन क्यूई फैन झुओ के माता पिता के आभारी थे और फैन क्यूई उनसे प्राप्त परोपकार के लिए उन्हें चुकाना चाहते थे और फैन झुओ को पालने का फैसला किया था। लेकिन फैन झुओ के शरीर पर लगने वाली गंभीर चोटें दिन ब दिन बिगड़ती जा रही थी और फैन झुओ को बचाने के लिए फैन क्यूई ने अपने जैविक बेटे को अपने दत्तक बच्चे के रूप में सभी के सामने चित्रित किया था और इसके बजाय फैन झुओ को अपने जैविक बच्चे के रूप में दावा किया था ताकि उसे सर्वश्रेष्ठ दिया जा सके।
देखभाल वह कर सकता था। यह किसी को भी गोद लिए गए बच्चे के रूप में उसकी स्थिति का उपयोग करने और उसके साथ किसी भी तरह का दुर्व्यवहार करने से रोकने के लिए था। हालांकि फैन झुओ की बचपन की चोटें उनके साथ रही, जिससे बड़े होने पर उनका जीवन दर्द और पीड़ा से भरा हो गया। अदिति राजपूत से मिलने आने से पहले उसने सोचा था कि उसके अधिक समय तक जीवित रहने का कोई रास्ता नहीं है और बारह महलों के लिए उसके दिल में कितनी भी नफरत हो, उसके पास अपनी किस्मत बदलने की ताकत या शक्ति नहीं थी। यदि वह अपनी जान बचाने में भी सक्षम नहीं होता तो बारह महलों से लड़ने में सक्षम होने का कोई रास्ता नहीं था। अदिति राजपूत के प्रकट होने तक ऐसा नहीं था कि उन्होंने देखा कि उनका जीवन पूरी तरह से बदलने वाला था। फैन झुओ ने साथियों को अपने बारे में सब कुछ बताया। अपने अतीत के बारे में उनके स्पष्ट रहस्योद्घाटन ने कियाओ चू और अन्य लोगों को बहुत चौंका दिया। फैन झुओ सही थे। वे सभी सौभाग्य से अभी भी जीवित थे और यह एक आदमी के कारण था, यान बुगुई। यान बुगुई ने उन सभी को फीनिक्स अकादमी में छिपा दिया था और बारह महलों के उत्पीड़न से सफलतापूर्वक बच गए थे, लेकिन फैन झुओ उनसे अधिक दुर्भाग्यशाली थे। उसने न केवल अपनी मां की हत्या अपनी आंखों से देखी थी, बल्कि हमलावरों से उसे भारी चोटें भी आई थी। उन्होंने उसे अंदर तक घायल कर दिया था और इसकी वजह से वह बेहद विकलांग होकर अपना जीवन जीने लगा था। कियाओ चू और उसके साथी इस बात से अच्छी तरह वाकिफ थे कि उनके दुश्मनों के प्रति उनके दिलों में कितनी गहरी नफरत है और वे पूरी तरह से समझते थे कि फैन झुओ ने पहले इस तरह से उनकी निष्ठा का परीक्षण क्यों किया था। लेकिन चीजें बहुत बदल गई हैं और अब पूरी तरह से अलग हैं। मैंने देखा कि आप सभी अंधेरे सम्राट की कब्र खोजने का इरादा कर रहे हैं। क्यों? फैन झुओ शांत था, उसके मुंह के कोने हल्की सी मुस्कान में थोड़ा ऊपर उठे हुए थे। ऐसा लग रहा था जैसे उसने जो कुछ कहा था वह किसी और के साथ हुआ था, उसके खुद के साथ नहीं। लेकिन कियाओ चू और अन्य लोग कुछ ही क्षण पहले उस भयानक और बेलगाम नफरत को नहीं भूल सकते थे जो फैन झुओ की आंखों में इतनी चमक से जल उठी थी। हमें मजबूत बनने की जरूरत है और डार्क सम्राट के मकबरे में सबसे शक्तिशाली जादुई वस्तुएं हैं जो मध्य क्षेत्र में मौजूद हैं। और एक बार जब हमें डार्क सम्राट की कब्र मिल जाएगी तो हम निश्चित रूप से बारह महलों के खिलाफ अपना बदला लेने के लिए पर्याप्त ताकत हासिल कर लेंगे। कियाओ चू ने गहरी सांस लेते हुए कहा। उसका कुछ भी छिपाने का इरादा नहीं था। फैन झुओ जोर से हंसे। कोई बुरी योजना नहीं है, लेकिन डार्क सम्राट की कब्र इतनी आसानी से नहीं मिलेगी। चाहे यह कितना भी कठिन क्यों न हो, हमें इसे आजमाना होगा। यही एकमात्र तरीका है जिससे हम बारह महलों के खिलाफ जाने के लिए पर्याप्त ताकत हासिल कर सकते हैं, हुआ याओ ने दृढ़तापूर्वक कहा।